कॉंग्रेस का अपना एक लंबा सत्ता में रहने का अतिहास देश और प्रदेशों में रहा है लेकिन उसके करण जिस तरह की प्रस्थितियां देश और प्रदेशों में उत्पर्ण हुई हम कह सकते हैं कि जनता ने जिस तरह का अपना मानस उसके करण बनाया और इसलिए ये कीस्वी सदी भारती जन्ता पाइटी की सदी है केंद्र में पहले ही भारी बहुमत के साथ भारती जन्ता पाइटी की सरकार बन गई है अनेक प्रदेशों में भारती जन्ता पाइटी की पूर्ण बहुमत की सरकारे हैं और मद्ध्य प्रदेश में चौथी बार फिर से भारती जन्ता पाइटी की सरकार बनने जा रही है और उसके प्रमान अभी से मिलना शुरू हुए है जिस तरह से मुख्यमंत्री जी की जनाशिरवाद यात्रा में जन्ता उमर रही है देर रात तक लोग मुख्यमंत्री जी को सुनने के लिए कठा रहते है यह इस परस्ट करता है कि जन्ता अपना मानस बना चुकी है